नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका बॉलीवुड न्यूज नेट वर्क पर आज हम बात करेंगे दक्षिन भारत के सुपरस्टार चियान बिक्रम के बारे में, जिनकी जिन्दगी किसी फिल्मी कहानी से कम नहीं रही है उनके संधर्ष, सफल्ता और नई फिल्म तंगालन की चर्चा करेंगे, जिससे उन्होंने एक बार फिर साबित कर दिया है कि क्यों उन्हें पैन इंडिया स्टार कहा जाता है चलिए जानते हैं उनकी कहानी एक विक्रम का संधर्ष और प्रेयना दायक सफर चियान विक्रम का करियर और निजी जीवन उतार चढ़ाव से भरा रहा है जब वह कॉलेज में थे, तब उनका एक गंभीर एकसीडेंट हुआ जिसके बाद उन्हें तीन साल तक बेड रेस्ट पर रहना पड़ा इस दौरान उनकी 23 सरजरी हुई और डॉक्टरों ने कहा कि वह फिर कभी चल नहीं पाएंगे लेकिन विक्रम ने हार नहीं मानी और इस संधर्ष से उबरते हुए इंडस्ट्री में एक बड़ा नाम बनाया दो पैन इंडिया स्टारडम पर विक्रम का नजरिया विक्रम से जब कूछा गया कि अब उन्हें पैन इंडिया स्टार कहा जाता है तो उनका कहना था कि अब भाशा कोई मायने नहीं रखती अगर फिल्म पूरे देश में अच्छा बिजनेस करती है, तो वो पैन इंडिया मूवी कहलाती है और उसके कलाकार पैन इंडिया स्टार्ट उन्होंने कांतारा और मिननल मुर्ली जैसी फिल्मों का उदाहरन देते हुए बताया कि कैसे कंटेंट के दम पर फिल्में पूरे देश में सफलता पा सकती है तीन अप्रिचित और हिंदी दर्शकों के साथ विक्रम का कनेक्शन विक्रम की फिल्म अप्रिचित ने हिंदी दर्शकों के बीच उन्हें खास पहचान दिलाई उन्होंने बताया कि कैसे मुंबई और फ्रांस में लोग उन्हें पहचानने लगे थे जिससे वह बहुत खुश हुए विक्रम का कहना है कि एक कलाकार के लिए सबसे बड़ी खुशी यही होती है कि वह ज्यादा से ज्यादा दर्शकों तक पहुँचे और उन्हें प्यार मिले चार, बॉलिवुड में काम करने की चाहत विक्रम ने बताया कि वह बॉलिवुड के कई बड़े निर्देशकों के साथ काम करना चाहते हैं लेकिन विशाल भारदवाज और राजकुमार हिरानी उनके फेवरिट है उन्होंने खुलासा किया कि उन्होंने विशाल भारदवाज को कॉल भी किया था लेकिन उन्हें लगा कि ये कोई प्रैंट कॉल है विक्रम ने कई फिल्मों में यादगार किरदार निभाए हैं जैसे सेतु, सिवापुत रुदु और अनियन देवा थिरुंगल में मानसिक रूप से विकलान बच्चे की भूमी का निभाते हुए उन्होंने बताया कि कैसे उस चरित्र ने उन्हें मानसिक रूप से प्रभावित किया उन्होंने कहा कि इस तरह के रोल उन्हें और अधिक ग्रोथ देते हैं और वे आगे भी ऐसे चुनोती पूर्ण किरदार निभाना चाहते हैं उनकी हालिया फिल्म तंगालन में विक्रम ने कोलार फील्ड के इतिहास पर आधारित एक प्राचीन किरदार निभाया है इस रोल को निभाना उनके लिए शारिरिक, मानसिक और आध्यात्मिक रूप से बेहत चुनोती पूर्ण था उन्होंने निर्देशक पारंजीत पर विश्वास करते हुए इस कठिन भूमिका को बखू भी निभाया है दोस्तों, चियान विक्रम की जिंदगी और करियर की कहानी सच में प्रेयनादायक है उनकी मेहंत और संधर्ष ने उन्हें आज इस मुकाम पर पहुँचाया है अगर आपको हमारी यह विडियो पसंद आई हो, तो इसे लाइक और शेयर करना न भूले और हाँ हमारे चैनल Bollywood News Network को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आपसे कोई भी ताजा खबर मिस न हो धन्यवाद मिलते हैं अगली विडियो में तब तक के लिए देखते रहिए Bollywood News Network अज़ देखते हैं अगली विडियो में